है आप सभी का स्वागत एक और नई वीडियो में आज हम घूमने वाले पूरा जैपूर और आपको भी साथ में घूमाएंगे जैपूर और आपको कई सारी लोकेशन जो हम घूमेंगे उनकी सारी डीटेल्स आपको डिस्क्रिप्शन में भी दे देंगे टिकट क्या है कैसे किया क्या है वहां पर तो यह सब बहुत हीं इंट्रेस्टिंग होने वाला है और इन तक बने रहिए क्या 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 रूल आए को विड चे बाद वह भी मैं आपको बता दुगा कि क्या क्या आपको लेकि जाना है मार्स सेनेटाइजर यह तो कंपल्सरी ही है और भी कुछ चेंजे है तो वह भी बता दूंगा और आज पूरा जैपुर घुमेंगे और आपको भी घुमाएंगे तो इन तक वीडियो को देखे हैं कि बहुत सारी लोकेशन्स कवर होंगी इस वीडियो में तो मिलते हैं आगया कुछ यहां पर एक ठीकाना मंदिर है जो पूराने जैपुर में है जिसको हम लोग पिंक सिटी कहते हैं और पीछे बिट्टू भी है और यहां पर छोटा भाई और पहला ठीकाना मंदिर पर हम लोग आ चुके हैं सबसे पहले घुमना चालू करेंगे तो मंदिर से ही करते ह आपन घूमना चालो क्योंकि भागवान ही सबसे उपर आते हैं तो सुबह सुबह सबसे हमने भागवान का दर्शन करेंगे उसके बाद पूरा जैपुर हम घूमेंगे तो ठीकाना वंदिर्म के गर्तक पूरा आपको डिस्कराइब करूँगा तो विडियो लंबी होगी तो आपको भी इंटरेशन नहीं है मैं दिखाता हूँ आपको शीनेमैटिक्ज तो चलिए सीनेमैटिक्ज में झाल झाल कर दो मंदिर के दर्शन हो तो तो मंदिर के दर्शन हो हो गया है आपको सिनेमेटिक्स दिख जाएंगे अब बाबु भूम रहा है वार वार इसको भी व्लॉगिंग करने का बहुत मन है तो आपको सिनेमेटिक्स दिख गया होंगे अंदर नकाशी बहुत अच्छी थी और रादे कृश्म जी क्या यह मंदिर था तो अब हम दूसरे लोकेशन पर टारेक हो जाएंगे आप उपको सिनेमेटिक्स में पूरा दिख गया होगा तो अब दूसरे लोकेशन में यहां पर चारो दरफ आपको दिख जाएंगे जो लोकेशन है इसके सिनेमेटिक्स हम दिखा दूँगा यह हमारे गाइड ने या ड्राइवर ने यह लोकेशन हमें यहां पर भे जाए पहला था जो मन्दिर उसका सिनेमेटिक्स मैंने आपको दिखा दिखा दिया होगा यह जो दूसरा यह है जन्तर वन। और इसके सिनेमेटिक्स आपको दिख जाएंगे वह बहुत मेल्की संदर लग रहा हैं इसम अप को वहीं कर दो कर दो कर दो करो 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 कर दो करो जैपूर में एक लोकेशन हमने स्किप की थी वो म्यूजियम देखने का मेरा कोई उतना मूड नहीं है और चौथा जो लोकेशन था वो मुझे सबसे बढ़ियां लगा है जो है थी आमेर फोर्ट पर अभी हम जाएंगे और वहां पर एक एक डीटेल आपको दिखाएंगे बह अब यह महल दिखता है सही में कहा जाता था राजा-राजा होते थे इंके पास इतना प्यासा होता था इतना प्रॉपर्टी होता था वो देख के अब पता चलता तो चलिए आपको पूरे सिनेमेटिक्स दिखाते हैं और कोशिश करता हूं कि ब्रीफ-ब्रीफ मैं उसका एक निदे हाय कर जा जाल जाओ तो घर जाओ तो एंदा ख्लूस प्लूस जाल जा सकता हो द Lan कर लोगा, कि अ दोस्टों या एो है, हम जास, को अ जोगा, पाना जोगार रिंद्रोग ने, उल्में सथा जोगा, आर डें G27े को Ready-Maybe कि यू म३ कि रिंदर के कहा लगए tra़क mother Hello! तो आपको नीचे से उपर अब हम लोग आचुक हैं नीचे से उपर आने के लिए दो रास्ते एक आप सकते हो हाथी से राजाओ की तरह तो राजाओ के तरह आने के लिए आपके पास अगर आप बस दो जन है तो 1100 कुछ रुपीज लग रहा है और हमने इसलिए चूजने की हैं हम लोग इतने लोग है एट पूरे नौ लोग है तो हम लोगों ने जीप ली जीप पांसो म में जल्दी ही पांसो है झाल झाल कल बता रहते कि यह जो सुरंग है यह खुफिया सुरंग थी यह यूज होती थी लड़ाई में और काफी वक्त तक यह बनती और लोग आते थे गाइड लेके नहीं आते थे तो यह गुम हो जाया करते थे और गुम हो जाने के बाद दिक्कते होती थी तो इस बज़े से अब इनको खोला गया है और यह खुफिया रास्ते है कुछ जहां से राजा अरानी और उनके बच्चे खराब स्थिती में भी बाहर बचके निकल सके और उनका राजवन्स कायम रहे तो मुझे काफी खराब लगती है कि इनसान जब आते इन महलों में तो उसमें अपनी कलाकारी करके जाते हैं अक्सर कुछ लिख दिया करते हैं जिसके वज़ा से अब कई सारे रूम्स बंद हो चुके हैं और जिनमें जाना ही वर्जित कर दिया गया है तो क्रीपिया कर इस वीडियो देखने के बाद कोई भी यहां पर आए तो वो लिखने वाला काम ना करें पूराना कर दिया कर दिया गया बागी पुराने जो माने में जो रानियों के बजार है को गाहों में लगा करते हैं और यह जहां पापी पुरान है 17th century का यह लिखन जेट है हाथी जेट हाथी आता दाए बस्ता आफके में से आफके में से बस्ता दोरे उब करें जेड हाथी झाथी उया जास का यहां एाफना भाव बस्टा बवार्स का भी एुड़ा है इस अपके में से लूश्पार